हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Prabha. मेरे चैनल recipes with Prabha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। भाई, रोटियाँ तो सभी के घर में बची जाती हैं, तो उन रोटियों को कैसे इस्तेमाल में लाया जाए, तो चलिए फटाफट रेसिपी देख लेते हैं। हमने यहाँ पर छः से सात आलू लिए हैं। आलू को हमने उबाल के अच्छे से मैश कर लिया है। अब इनको बाउल में डाल देते हैं। यहाँ पर हमने हरी मिर्च ली एक चम्मच और एक कटोरी हम इसमें शिमला मिर्च डाल देते हैं बारीक कटी हुई, और उसी कटोरी से हम प्याज डाल देते हैं बारीक कटा हुआ। हम यहाँ पर कड़ी पत्ता ले रहे हैं, आप चाहो तो यहाँ पर हरा धनिया भी ले सकते हो। तो नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच हमने इसमें गरम मसाला डाल दिया है। अभी हम इसमें नींबू का रस डाल लेते हैं, तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आलू में अच्छे से मसाला हम मिक्स कर लेंगे पहले। तो ज़्यादा चटपटा खाना चाहते हो तो आप मिर्च का इस्तेमाल ज़्यादा भी कर सकते हो। तो ये तीखी मिर्च है हरी हरी वाली, इसीलिए कम ही इस्तेमाल कर रखा है। तो इनको हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए मिक्स हो चुका है ये। अभी हम एक दूसरा बाउल लेते हैं, उस पर हम 1 कप बेसन डाल देते हैं और बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हमने इसमें नमक लिया है, हींग लिया है और अजवाइन लेते हैं 1 चम्मच। हाथों से अच्छे से क्रश कर लेते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं पहले। तो बहुत ही चटपटा और टेस्टी बनेगा। अभी हम इसमें पानी डाल देते हैं। तो हमें इसका घोल तैयार करना है, तो ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे इसमें। तो इसको अच्छे से हम, ये देखिए इस तरह से हमें इसका पेस्ट तैयार करना है। तो इसको अच्छे से मिला के इसमें भी हम कड़ी पत्ता डाल देते हैं, तो बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। थोड़ा सा हम इसमें सोडा डालेंगे, बेकिंग सोडा आधा चम्मच से भी कम, ताकि नाश्ता हमारा अच्छे से फूले। ये देखिए तो तैयार हो चुका है। अभी हम रोटियां लेते हैं। ये बासी रोटी है हमारी कल की, 4 रोटियां ली हैं हमने। ये देखिए, तो इन रोटियों को हम साइड में रख के अभी एक को लेते हैं और इस पे जो आलू का स्टफ़ है उसको अच्छे से एक मोटी लेयर बना देते हैं इसको। तो इसके ऊपर से हाथ से हमें अच्छे से फैला देना है कुछ इस तरह से।
तो इस रोटी में हमें मोटी लेयर बनानी है, ज़्यादा मोटा भी नहीं करना है। तो अच्छे से हमने लगा दिया है, ये देखिए। तो काफ़ी मोटा है, अभी दूसरी रोटी में भी ऐसे लगा लेते हैं हम। तो अच्छे से आलू का स्टफ़ हाथों से फैला लेते हैं, हाथों में चिपक भी रहा है, थोड़ा ऑयल लगा के ये नहीं चिपकेगा। ये देखिए तो सारी रोटी में हम पहले ऐसे बना लेते हैं। आप चाहो तो इसको गोल कट कर सकते हो। गोल कट करने से इसके साइड के कोने बर्बाद हो जाएंगे, तो इसीलिए हम एक चाकू से इनके पिज़्ज़ा जैसे पीस करेंगे कुछ इस तरह से। देखिए इस तरह से कट कर देंगे हम, ताकि इसमें वेस्ट भी ना हो। तो सारे पहले चाकू से दबा के हम इसको कट कर लेंगे। तो सारे पीसेस कर लेते हैं। पीसेस आप अपने हिसाब से बड़े छोटे बना सकते हैं। तो ये देखिए, तो इनके सारे पीसेस कर लेते हैं हम कुछ इस तरह से। सारे पीसेस कर दिए हमने। ये देखिए, अभी हम दूसरी रोटी के भी ऐसे पीसेस कर लेते हैं, गोल कट कर लेते हैं इसको। तो सारे पीसेस हमारे कट हो चुके हैं। अभी जो हमने बेसन का बैटर बना रखा है, तो इसमें हम इस तरह से इसको डिप करेंगे, ये देखिए, और तेल में फ्राई कर लेंगे। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है। अभी हम इसको इसमें डाल देते हैं सारे ही जितने इसमें आए। तो ये देखिए, तो ये फूलने लग गए हैं। तो सोडा इसीलिए डाला था ताकि अच्छे से फूल जाए। ये देखिए, तो गैस का फ्लेम हाई ना रखें, तो अच्छे से पलट के ये देखिए, तो ये फूल चुके हैं। ये देखिए, एकदम टेस्टी नाश्ता बन के तैयार होगा और पता भी नहीं चलेगा कि किससे बना हुआ है। तो ये देखिए, बहुत ही टेस्टी नाश्ता है ये। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। आपके घर में रोटी बची हुई हो तो इनको इस्तेमाल में इस तरह से ला सकते हैं आप। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बगल में बेल आइकन का बटन है, उसे ज़रूर प्रेस करें। तो इस नाश्ते को आप ज़रूर बनाइए। तो एक टुकड़ा तोड़ के दिखाते हैं हम, ये देखिए कुछ इस तरह से। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी नाश्ता है ये। तो ज़रूर बनाइए और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको रेसिपी पसंद आई या नहीं। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।